Welcome friends, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। आज के इस वीडियो में फ्रेंड्स सिक्स ऐसे फ्लावर Bulb वाले पौधे जिसे आप अगर इस समय Grow करते हैं तो ये फ्लावर प्लांट समर आते आते अच्छी तरह से फ्लावरिंग करेंगे। तो सबसे पहले बात आती है कि किस तरह के हम Bulb वाले पौधे को Bulb से Grow कर सकते हैं। Bulb से जो भी आप फ्लावर प्लांट Grow करते हैं तो उसके सॉइल को जब भी आप रेडी करें थोड़े से वेल ड्रेन होने चाहिए, यानी कि उस गमले में पानी बिल्कुल भी रुकने नहीं चाहिए। यानी कि जब भी आप सॉइल तैयार करें इसको सॉइल थोड़े से भुरभुरी और सैंडी लूम सॉइल का आप यूज कर सकते हैं Bulb वाले पौधे लगाने के लिए। और जब भी आप Bulb लगाते हैं तो कोशिश करें Bulb का आधा हिस्सा सॉइल के अंदर हो और आधा हिस्सा सॉइल के ऊपर होना चाहिए, क्योंकि अगर आप पूरे Bulb को सॉइल में डाल देते हैं तो हो सकते हैं पानी के कारण आपके Bulb खराब हो जाए। आप देख सकते हैं जिस तरह से एक पिक्चर में Bulb लगाए गए हैं, बिल्कुल इसी तरह से आपको Bulb लगानी है। आधा हिस्सा सॉइल के अंदर और आधा हिस्सा सॉइल के ऊपर होना चाहिए। तो चलिए जानते हैं कौन-कौन से Bulb वाले फ्लावर Bulb वाले पौधे हैं जिसे आप इस समय Grow कर सकते हैं। सबसे पहला जो प्लांट मैं ले रही हूँ फ्रेंड्स वो है रजनीगंधा के प्लांट। आप देख सकते हैं रजनीगंधा के प्लांट समर फ्लावरिंग प्लांटों में गिने जाते हैं। ये समर में अच्छी तरह से फ्लावरिंग करते हैं। आप इसके Bulb को इस समय लगा सकते हैं, बशर्ते कि आपको ध्यान देनी है जब भी आप इसके Bulb को लगाते हैं थोड़े से कोल्ड वेदर से बचानी है। आप इसे ग्रीन नेट के अंदर रखें तो आपके Bulb खराब नहीं होंगे। और दूसरा जो फ्लावर प्लांट मैं ले रही हूँ फ्रेंड्स वो है एमरस लिली के प्लांट, जिसके Bulb आप देख सकते हैं बिल्कुल प्याज जैसे दिखते हैं और इसके फ्लावर कई कलरों में देखे जाते हैं। ये समर फ्लावरिंग प्लांट है। आप अगर इसका Bulb इस समय लगा लेते हैं तो समर आते आते ये भी अच्छी तरह से फ्लावरिंग करेंगे। और तीसरा जो फ्लावर प्लांट मैं ले रही हूँ फ्रेंड्स वो है ग्लेडियस के फ्लावर प्लांट। इसके फ्लावर आपको कई कलरों में नर्सरी पर देखने को मिलेंगे और इसके Bulb भी आप देख सकते हैं बिल्कुल प्याज जैसे दिखते हैं। और ये फ्लावर प्लांट का फ्लावरिंग सीजन है अगस्त। ये अगस्त से लेकर रेनी सीजन तक अच्छी तरह से फ्लावरिंग करते हैं। इसके भी Bulb इस समय आप लगा सकते हैं।
और चौथा जो फ्लावरिंग प्लांट ले रही हूँ फ्रेंड्स, वो है बिगोनिया के फ्लावरिंग प्लांट। आप देख सकते हैं बिगोनिया भी Winter में अच्छी तरह से फ्लावरिंग करते हैं। ऐसे ये समर में भी अच्छी तरह से फ्लावरिंग करते हैं। समर में आपको इसे डायरेक्ट सनलाइट से बचानी है, वैसे जगह का लोकेशन दें जहाँ पर मॉर्निंग की सनलाइट आती है। और इसके Bulb आप देख सकते हैं बिल्कुल ओल जैसे दिखते हैं। इसे भी इस समय आप Bulb से बिगोनिया प्लांट को Grow कर सकते हैं। और पांचवा जो फ्लावर प्लांट मैं ले रही हूँ वो है बहुत ही खूबसूरत प्लांट, पत्तों से भी और इसके फ्लावर भी बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। ये है ऑक्सैलिक के प्लांट। इसे भी आप Bulb से Grow कर सकते हैं। इसमें भी आपको बहुत सारे कलर नर्सरी पर देखने को मिलते हैं। और इसके Bulb देखिए लंबे आकार लिए हुए होते हैं। आप इसे ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं और इस समय इसके Bulb को Grow कर सकते हैं। और सिक्स जो फ्लावर प्लांट मैं ले रही हूँ फ्रेंड्स, वो भी बहुत ही खूबसूरत प्लांट है, जिसे लिलियम के नाम से जाना जाता है। इसके फ्लावर आपको कई कलरों में देखने को मिलते हैं और इसके Bulb को आप ऑनलाइन चाहे नर्सरी से भी परचेज कर सकते हैं। और ये भी फ्लावर प्लांट समर में अच्छी तरह से फ्लावरिंग करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये कुछ फ्लावर प्लांट थे Bulb से Grow करने वाले फ्लावर प्लांट, जिसे आप इस समय दिसंबर मंथ में इसके Bulb को लगा लेते हैं तो ये Bulb समर आते आते अच्छी तरह से फ्लावरिंग करेंगे। Thank you, thank you so much.